हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल soch Par prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ चीज़ें बताने वाला हूं जिस तरीके से चल करके आप अपने विवादों से बाहर भी आ सकते हैं और अपनी शर्तों पे अपने सेटलमेंट भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको कुछ चीज़ों को सोचना और समझना होगा। अगर आप उन चीज़ों को समझ करके उसी प्रकार से आगे बढ़ेंगे तो आप बहुत ही आसानी से सारी चीज़ों को डील कर पाएंगे। देखिए, होता क्या है कि जब भी ये विवाद आपके ऊपर होते हैं तो देखा यह जाता है कि बहुत सारे लोग मैंने ऐसे देखे कि पूरे तरीके से इसमें जुट जाते हैं, रात दिन गूगल पे सर्च करते हैं और रात दिन केवल इसी के बारे में सोचते हैं कि हम क्या करेंगे। देखिए, यहाँ पर एक चीज़ है कि वो बात ठीक है कि आप इसको लाइटली नहीं ले सकते, केस केस होता है चाहे कोई भी हो, कल को कोई गलत डिसीजन हो गया तो आपको दिक्कत होती है। तो मैं ये नहीं कहूँगा कि लापरवाही आप करें, लेकिन इसके साथ साथ ऐसा भी है कि ऐसा भी नहीं करना है कि हम उसी में चले गए पूरे तरीके से, ना तो हम काम धंधा अपना ठीक से कर पा रहे हैं, ना तो हम अपनी हेल्थ का ध्यान रख रहे हैं, ना तो हम सो पा रहे हैं। ये चीज़ें पूरे तरीके से गलत हैं। जब कोई केस आपके ऊपर होता है तो आप उसको Challenge की तरह लो। आप ये देखो कि भाई मेरे पे फॉल्स केस हो गया है, अभी मजे लो, मतलब उसके कि कैसे हमें इसको हैंडल करना है, कैसे सब निकालना है। मैं आपको एक उदाहरण बताता हूँ छोटा सा। जब मैं नया नया वकील बना, इस फील्ड में आया, तो एक पर्सनल केस मुझे करना पड़ा। तो जब वो पर्सनल केस मैंने किया तो उसका ट्रायल आपको पता है पाँच साल चला। तो पाँच साल चलने के बाद उस केस का जजमेंट आया। लेकिन वो पाँच साल कैसे चला, वो दूसरे की मर्जी पे नहीं चला, वो हमारी मर्जी पे चला। यानी कि हम जब चाहते थे डेट लेते थे और सोचते थे इसमें क्या नया किया जाए। कभी भी उसको पैनिक करके नहीं लिया कि भाई एक केस चल रहा है, वहाँ जाना पड़ता है ट्रायल पे, कभी भी ऐसा नहीं सोचा। आराम से बहुत मज़े लेकर के किया और ये सोचते रहे हर रोज़ हर डेट के साथ कि हम इसमें नया क्या कर सकते हैं। और उसका ट्रायल में मैंने नया कुछ ऐसा करा कि जब वो केस दर्ज हुआ उसके बाद चौथे साल में मैंने कुछ ऐसी चीज़ केस के अंदर दर्ज कराई कि साहब ये मेरी तरफ से है। और जब उसका जजमेंट हुआ तो उसी चीज़ ने बहुत बड़ी भूमिका निभाई और शायद उसी वजह से वो जजमेंट बहुत आसानी से हमारे फेवर में हो गया। अब अगर उसमें जल्दबाजी करता मैं तो हो सकता था मैं उसका जजमेंट तीन साल में ही करा देता, दो साल में ही करा देता, लेकिन मैंने आराम से वेट किया कुछ ऐसा आने का जो कि बहुत पुख्ता हो, और वो मेरे हाथ में आया भी। और उसके बाद उसका जजमेंट हुआ, जजमेंट हुआ हमारे फेवर में हुआ और पूरे शहर में अखबारों में प्रकाशित हुआ कि ऐसा जजमेंट हो गया, क्योंकि सामने वाली पार्टी भी काफ़ी नामी गिरामी थी और उनके जो वकील साहब थे वो भी बहुत बड़े वकील साहब थे। तो कहने का मतलब है वो जजमेंट जब अपने फेवर में आ गया तो फिर हमें लगा कि हाँ भाई जीत अपनी हुई। लेकिन कहने का मतलब यह है कि जो पाँच साल का ट्रायल था उस ट्रायल में आदमी टूटता है, उसमें आदमी डिप्रेस्ड हो जाता है, मैं बार बार कोर्ट में जा रहा हूँ, मेरा पैसा लग रहा है, अला फला। तो मेरा ये उदाहरण देने का आपको मतलब ये था कि आपको इस तरह से डिप्रेस नहीं होना है, आपको मज़े लेने हैं ना, क्योंकि आप पे झूठा केस हुआ और जब आपके ऊपर झूठा केस हुआ तो आपको पहले से पता है कि आप उन लोगों को ब्रेक कर सकते हो कि झूठ बोलने वाला आदमी कहीं भी खड़े नहीं होता। इवन मैं तो दूसरों की केस भी लड़ता हूँ तो मैं ये देखता हूँ कि यार झूठा केस है तो मुझे मज़ा आता है लड़ने में, क्योंकि ऐसा लगता है कि सामने वाले बंदे ने झूठ बोला तो हम कैसे उसको गोल गोल करके लपेट सकते हैं। तो इसी तरह से आपके अंदर ये झूठे केसेज को फाइट करने का पैशन होना चाहिए, और जब ये झूठे लोग झुकते हैं तो और ज़्यादा मज़ा आता है। कभी करके देखिएगा, आपको भी ऐसे ही मज़ा आएगा। तो वो मज़ा खोने ना दें, आप वो मज़ा खो देते हैं। आप क्या करते हैं, इनिशियल लेवल पे ये सोचते हैं कि बस किसी तरह से सेटलमेंट हो जाए, और कई बार तो लोन लेकर के सेटलमेंट करते हैं जो कि पूरे तरीके से गलत है। सेटलमेंट केवल उन केसेज में अच्छा होता है जहाँ सामने वाली पार्टी भी समझदार है और वो जो अमाउंट बोल रही है वो रीजनेबल अमाउंट है, वो ऐसा अमाउंट है जिससे देने में आपको भी तकलीफ नहीं है और उनके हक का अमाउंट है, उतना तो चलता है। अगर ऐसा सेटलमेंट है फिर तो कर लो, लेकिन इसके अलावा जो भी अनर्गल अमाउंट्स आपको बताई जाती है और उन अमाउंट्स को भी आप देने को एग्री हो जाते हो, वो पूरे तरीके से आपकी गलती है। आप शॉर्टकट करके इससे बाहर निकलना चाह रहे हो, लेकिन ये गलत है, क्योंकि आप शॉर्टकट करके इससे बाहर मान लेते निकल भी गए, कोई धोखाधड़ी आपके साथ नहीं हुई, आपका mutual divorce हो भी गया, लेकिन आप जब आगे बढ़ेंगे, दोबारा शादी करेंगे, तो फिर से यही चीज़ें आ जाएंगी सामने। मेरे पास ऐसे ऐसे मामले रहे जिनमें सेकंड marriage के केसेज के लिए लड़का हमारे पास आया, जिनमें थर्ड marriage में केसेज के लिए लड़का हमारे पास आया। ऐसा क्यों? क्योंकि समाज का चक्कर ही गलत है। आप दूसरा किसी से शादी करोगे, क्या गारंटी है आपके साथ ऐसा नहीं होगा। तो हमको इस चीज़ को जड़ से ख़त्म करने के लिए सोचना चाहिए कि हम तो बाहर आए, लेकिन ये चीज़ कम हो सोसाइटी में, ना कि बढ़े। अगर हम पैसे दे दे के सेटल करेंगे वो भी उनके अनुसार, तो इससे ये चीज़ और बढ़ेगी। आज आपके सामने आया, कल आपके बच्चों के सामने आएगा, परसों आपकी बहन के सामने आएगा, यानी लोगों के सामने चीज़ें आती रहेंगी। तो ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको ये सोचना है कि हमें भी बाहर आना है और उससे दस लोगों को प्रेरणा मिलनी चाहिए कि वो दोबारा से ऐसा ना कर सकें और ये चीज़ ख़त्म हो। उसमें हमारी भी तो भूमिका थोड़ी सी होनी चाहिए ना। अब जाहिर सी बात है, डंडे उठा के लड़ तो सकते नहीं, लेकिन अगर एक केस को आपने इस तरह से निकाल लिया कि सामने वाली पार्टी इस बात पे आ गई जी ख़त्म करते हैं, तो ये आपकी बहुत बड़ी जीत है। और उनकी इस दशा को देख करके बहुत सारे लोग गलत केसेज करने से रुकेंगे। तो आपको उस विषय में भी थोड़ा सा सोचना चाहिए। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.